राधे राधे आज मैं कानजी के लिए 3D इस्टिज में दो रंग से बनेवी एक सुन्दा से ड्रेस बना कर लाई हूँ इस डिजाइन को आप कितने भी बड़े और कितने भी छोटे कानजी के लिए बना सकते हो सब को बनाने का तरीका एक ही रहेगा देखो बड़े कानजी के ड्रेस बनाने के लिए मैंने ये 25 चेन से चोली को सुरू किया है 25 चेन बनाने के बाद मैंने पहली दो चेन छोड़कर हर एक चेन में एक डबल क्रोश्य बनाया है उसके बाद हर एक चेन में दो दो डबल क्रोश्य बनाए है और फिर यहां पर माल्यापके 30 होते हैं, तो आपको 5 बुनने हैं, 5 छोडने हैं, 10 बुनने हैं, फिर 5 छोडने हैं, फिर 5 बनाने हैं, और इसमें हमारे यह देखो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 हुए हैं, हमने 9 बनाई, 9 छोड़े, फिर 18 बनाई, फिर 9 छोड़े, फिर 9 बनाई, और इसके बाद हर एक लाइन में एक एक डवल क्रोश्य बनाया है ऐसे हर एक चेन में एक एक और उसके बाद हमने यहाँ पर एक लाइन और बनाई है ऐसी क्योंकि हमने बड़े कानजी की ड्रेस बनाई है तो इसमें दो लाइने बनाई है एक दो तीन चार पांच छे छे लाइनो कम कर सकते हो और उसके बाद हमने हाँ पर दो चेन में दो डबल क्रोश्य बनाए हैं और एक चेन में एक डबल क्रोश्य बनाया है और अगर हम छोटे कानजी की ड्रेस बनाएंगे तो उसमें हर एक चेन में दो डबल क्रोश्य बनाएंगे देखो अब मैं इसको इस कलर से शुरू कर दी हूँ अब हम पंद्रा चेन बनाते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा अब हम दो चेन छोड़कर हर एक चेन में एक डबल कुरूश्य बनाएंगे देखो इस तरह हमारी ये लाइन फूरी हो गई है अब हम दो चेन बनाएंगे और इसको ऐसे पल्टेंगे अब हर एक चेन में हम दो दो डबल कुरूश्य बनाएंगे एक दो एक दो अब हर एक चेन में दो डबल कुरूश्य बनाएंगे देखो अब हमारी ये लाइन भी पूरी हो गई है अब हम दो चेन बनाते हैं अब हमारे पास ही 26 डबल कुरूश्य है और हमें छे भागों में डिवाइड करना है तो तो चार चिक 24 अब हमारे पास दो बज़ते हैं तो हम सुरू में पांच बनाएंगे एक दो तीर चार पांच अब हम चार थोड़ेंगे एक दो तीन चार और अब यहां पर हम आठ बनाएंगे एक दो तीर चार पांच छे साथ आठ अब एक दो तीन चार थोड़ेंगे और आप पांच बनाएंगे अब हमारी यह लाइन ऐसे पूरी हो गई है अब हम दो चेन बनाएंगे अब इसको पलटके हर एक चेन में एक डबल क्रोश्या बनाएंगे इस तरह हमारी है तीन नंबर के कानाजी की चोली बनके तैयार हो गई है अब हम इसको यहां पर जोड़ देंगे अगर आपकी उन पतली है तो आप पंदा चेन की जंगे अठारा चेन बना सकते हैं अब हम दो चेन बनाएंगे और हर एक चेन में दो डबल क्रोश्या बनाएंगे इस तरह हैं एक दो एक दो यह हम एक ही चेन में दो डबल क्रोश्य बना रहे हैं इसी में एक और अब इसी चेन में एक और बनाएंगे ऐसे फिर अगली चेन में एक फिर एक और दो इस तरह यह लाइन पूरी करने है देखो इस तरह हमने यह लाइन पूरी कर लिए हर एक चेन में दो डबल क्रोश्य बना करना अगर आप बढ़े कानची की बना रहे हो और आपको लग रहा है कहा आपकी ड्रेस भी ज्छोलनी बढ़ रहा तो आप हर एक चेन में दो दो बढ़ा सकते हो नहीं तो दो चेन में दो दो और एक चेन में एक अब आगे देखो इसमें हम दूसरा रंग लगाते हैं मैंने यह डार्क ग्रीन और लाइट ग्रीन लिया है कि अब हम इसमें ऐसे यह उन जोड़ेंगे अब हम एक दो तीन चेन बनाएंगे एक दो ऐसे हम दो बार डाल करेंगे और इस वाले करोशी की अब हम चेन में डालेंगे यहां से डालेंगे बराबर से इस तरह इसे अब एक दो बार डालेंगे यह दो लूप हमारे पास रह गए है अब इनको फिर हम ऐसे डालेंगे एक दो अब हम इन सब लोप को एक साथ निकालेंगे ऐसे अब फिर हम ऐसे एक दो बार डालेंगे और अब की तरफ हमने उपर से लिया आता और आब ऐसे नीचे से डालेंगे देखो इस तरह और उपर की तरफ ऐसे क्रोश्ची को निकालेंगे अब फिर हम ऐसे दो बाल लेंगे एक दो फिर एक दो बाल लें पेटा फिर ऐसे उसी जंगे पर फिर वापस कुरोश्य डाला ऐसे जहां हमारा पहरे था फिर ऐसे यह दखो इस तरह एक दो अब के बार ऊपर की तरह ऐसे हैं इसे हैं दो लूप अपने पास रकने हैं एक दो बार ले पेटा प्रोश्य को फिर ऐसे निकाला यह हम ट्रीपल प्रोश्य बना रहे rempli ऐसे एक, दो बार निकाला, अब इन सब को एक साथ निकाल लेंगे, ऐसे, अब एक, दो बार फिर लेंगे, आपकी बार नीचे से, ऐसे, इस तरह, यह आपको पूरी लाइन, ट्रीपल क्रोश्य बना की पूरी करनी है, अब एक, दो, अब की बार उपर से, एक, दो, एक, दो, अब इन सब को एक साथ, यह देखिए, फिर एक, दो, अब की बार ऐसे नीचे से, एक, दो, इस तरह, फिर एक, दो, अब की बार उपर से, यह देखिए, इस तरह, हम यह लाइन, पूरी लाइन वनाएंगे, देखो, अब हम यहाँ पर लास्ट में आ गए है, अब हम इस में ऐसी, ऐसी ही यहाँ पर लास्ट में बनाएंगे, अब हम इसको यहाँ पर जोड़ देंगे, यह देखो, यह दिजाइन हमारे दोनों तरफ से एक साएगा, यह धर से भी और इधर से भी, अब हम इस उन को छोड़ देंगे, और यह दूसरे वाला धा कर लेंगे, इस तरह, अब हम एक, दो, चेन बनाएंगे, और हर एक चेन में, यह देखिए, दो दो डबल क्रोश्रे बनाएंगे, एक, दो, फिर अगले चेन में भी दो, एक, दो, इसमें थोड़ा खिचाओ आ रहा है, इसलिए हम हर एक चेन में दो-दो बना देंगे, अगर आपको लगता है कि धीला पड़ा है, तो हम दो चेन में दो-दो बनातें, और एक चेन में एक बनातें, लेकिन अब हम हर एक चेन में दो-दो बना रहे हैं, यह हमें सिंपल डबल क्रोश्रे बनाने हैं, दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो- और यह लाइन इस तरह चाहिए है, अब हम इसको यहाँ पे जोड़ देंगे, अब हम यह ग्रीन वाला हून लगाएंगे, ऐसे, अब हम इसमें तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, और सेम हमें यह वाली लाइन बनानी है, अब आपको जितनी भी बड़ी ड्रेस बनानी है, एक लाइन आप यह वाली बनाएंगे, और एक यह वाली सिंपल लाइन बनाएंगे, और इस ड्रेस को आप अपने कितने भी बड़े और कितने भी छोटे कानजी के लिए बना सकते हो, अब हम यहाँ पर ट्रीपल क्रोश्य बनाएंगे जैसे हमने पहले बनाया था इस तरह अब इन सब को एक साथ में गालेंगे फिर ऐसे लेके आपके नीची की तरफ को बनाएंगे ऐसे अब के ओपर की तरह वल्डेके ने असे परफ कर दो है अब ने जोड़ेंगे लोनाएंगे बनाएंगे जोड़ेंगे इस तरह, आप कितने भी बड़े और कितने भी छोटे कार जी की ड्रस बना सकते हो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करिए अगर आब देख मरत शेत को सब्सक्राइब करा दीजे रेचा कि जादा जादा शियर करिए धन्यवाद